नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अंखिता पाल बूडिंगी शुरुबात करते हैं इंस्ट्राग्राम अकाउंट पर एक अनोखा वीडियो वारल हो रहा है जहाँ पर आप बताते चुलें कि दराने धमकाने का रेट फिक्स किया गया पोस्ट जो है वो पोलू बदमाच ने अपने इंस्ट्राग्राम अकाउंट पर पोस्ट किये है जो कि पोलिस के लिए भी काफी चताबनी बना हुआ है लेकिन ऐसे तस्वों पर रोक नहीं लग पा रही है और ऐसी एक तस्वीर सामने आई है फरीद कोर्थ के एक युवक ने जहां पर पोलू बदमाच नाम से आईडी बनाई और उस पर भी ऐसी पोस्ट वाइल कर दी जो कि काफी चर्चा में है जल्दी हिरासत में लेकर पोलिस इस पूरे मामले की कारवाई करेगी जिसनी साधे उस्ते आई खागे लिए विडियो भी वी बेह लिए मैं वेल जी मदुनारो बंधी करेखे़ करवाई करवाई करावई करहारें जो तरह एक पोस्टां पाके जो अपराल हो या आपिए की श्राथी अंपरालों मोहल नो खराव किता जा रहा है उसनों लेकर किस तरह मुझे सकते हैं? तो बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ गाओं किलिवारी रेलवे क्वार्टर में रहने वाले दो बच्चों की मा एक महिला को उसके साथ ससूर और पड़ोस के करीबी ने 55 साल जोली हालत में सिविल अस्पटाल लेकर आए और पलिस को दिये गए बयान में आज से जूती महिला मम्ता ने बयान दिया कि उसके ससूर ने उससे सुबा पीता और बाद में उसकी सास ने उसको आग लगा दी जबकि अस्पताल से लेकर आए साथ ससुर ने इन आरोपों को जूटा बताते हुए कहा कि उनका बेटा दुबाई गया हुआ था फिलाल पूरे मामली की जाच लगातार जारी है कि नाम की महिला दा कर लेकर लेकर नाम की नाम की महिला दा कर लेकर लेकर मता और गर्वदना मनीश्य इन रेलेवे करोंदी किल्या वली इन पूर्ट जाएंगे डवसर दुटी साब करे एक कर नाम का उंत्र हुए है कुछ कहने लेका नाम का प्लेट कोरेव न गया है और बिलारे मौन वपिल समय शहरी हुए है अधिक हुए होज है यह गया है कि डूटी नहीं हैं नुटी के लिए था कि कि दूटी कर देया हुए वाण। यही उठी। तो मैं इसको दंका है दो तपेडे स्पेमारे। देर बोवन मक्वा लागे बेटा तुना रोडा करें। वाद नामला बताम मरूँ उठलानी करो देर। तो नामला में पुछा लागें। नामला मता यह उठी। खबर चंडिगर्ट से है जहां पर आपको उजादर चले कि चुनाव के लिए पंजाब कॉंग्रेस तयार है चुनाव परविक्षक के लिए भी न्यूक्ती जो है वो की गई है चुनाव के लिए पंजाब में पंजाब में जल्धी रोकसबा चुनाव होने वाले हैं और 25 अर पंजाब में कॉंग्रेस जो है वो तयार है चुनाव के लिए चुनाव पर एक फ्रक्षक जो है वो तयार कर दिया गया है और उन्हें न्यूक्त भी कर दिया गया है अजनाव शहर के पास अमरेसर से कॉंगर्स पार्टी के उम्मीदबार गुर्जीत सिंग और जाला के पक्ष में हो रही रहली के बाहर कुछ यूपकों ने पुरानी रंजिश की चलते एक यूवक को गोली मारती है जिससे आपको दाद शरी के उगर ओलक का यूवक जो है वो लवली कुमार घायल हो गया वहीं थाना प्रभारी बर्बीर सिंग मौके पर पहुंचे और जाज भी शुरू करती है रूपष्ण करते जाए पर चाहिक जोड़ानी तबढ़ आपकों सब्सक्राइब ने तक पर लुशन सब्सक्राइब ने वर्टाइब दूशन सब्सक्राइब क्याबिनेट मंत्री डॉक्टर बलजीत कौर ने मलोट में अन पार्टियों को छोड़कर आमादी पार्टी में शामिल हुए और परिवारों का स्वागत भी किया शुरुमरिया काली दल की ओर से जारी घोशना पर भी उठाए गए सवाल पर हंसराज हंस की ओर से किसानों को लेकर दिये गए विवारित बयान की निंदा की कैबिनेट मंत्री डॉक्टर बलजीत कौर ने भी चुनापरचार किया मलोट सह और गाओं किंगरा में उन्होंने अलग-अलग पार्टियों को छोड़कर आप पार्टी में शामिल होने का स्वागत किया है और कहा कि आप पार्टी की नीतियों को देखकर लोग दूसरी पार्टी आएं उसे छोड़कर आप में शामिल हो रहे हैं प्रवार जड़े काली दालनों छाटके आज आमाद भी पार्टी वेच शामल हुए है एसे तरहीं आज शेयर दे वेच भी साटे बहुत थी सतकाद शिक्षियत तांजने संदू परवार उनने नारहोल बहुत सारी हैं फैमिली जड़ियां वो अकाली पार्टी में छाटके आमाद भी पार्टी शामल हो रहे है और मैं कहांगी सित्थे साटा परवार चवादा हो रहे हैं उत्थे संगठन भी बहुत मजबूर थी मिलगा परवार नल गालबातों भी होनी है की नितियों वेख के जड़ रह गया और दूझी पार्टी में छाटके तरह हैं मिलकुल जी हुण मैं अज में पेंड़ चगई सी ता उत्थे जड़े बज़वर के शामल हो ऐसी हो के ने मैं खुद माइक चबोल के दस हूंगा के मैं क्यों आया और उनने वी दस्या के मैं गरीब प्रवार नलस बंदत और मेड़ी बेटिंग पटवारी दी नौकरी मिली बिना रिश्वत्तों बिना स्पारश्तों सो लोग अपने आप ही जड़ा कमा दिश लागा कर देने अपने हाप ही जड़ी होना उनसी उर्था में दिया ने शिरोमरी अकाली दल ने चुनावी घोशना पत्र जारी किया जिसको लेकर जलंधर से शिरोमरी अकाली दल के उम्मीदवार महिंदर सिंग केपी ने ये भी कहा कि शिरोमरी अकाली दल पंजाब के मूल मुद्दों पर चुनाब लड़ रही है और बाकी पार्टियां सिर्फ पंजाब के लिए चुनाव लड़ रही हैं तो वहीं शिरोमडी अकाली दल के वरिस नेता है विंदर सिंग बुलीना ने उन्हें भी कहा कि अगर शिरोमडी अकाली दल का सरकार आएगी तो हम पंजाब के मुद्दे और पंजाब के लोगों के हक की बात करेंगे पंजाब करना ने पार्टी दे बहुत चोटे बरकर नो जनरल कॉंसल दा जिड़ा वो मेंबर बढाया रोमनी काली दल ली कोई ही पार्टी है जिड़ी अपने बरकर नो इता वड़ा माल दे सकते हैं और जित्थो तक लोग सबा हलकेदी गाला जित्थो मेंदर सिंग के पी जड़े आए इसमेल मीदबारा और मैं गाल दावे ना कह सकता कि बहुत वटी जड़ी जिना मेंदर सि के पी जड़े आओ जितन जितन जा रहा है अगारा में लेजी चौथी मीटिंग है मांकराई पेंदेवेश और बड़ा एक मांकराई आदमपूर को पर हलके ला तो इते बहुत सरे विकास ने काम जिरे है जो मैं इस हलकेदा इस जारत किते हैं को फुर्भी शुगर में ले प्रधान मंति नरेंद मोधी तेस माई को पर्ट्याला का दोरा करेंगे इस दोरान वो परनीद कौर के लिए प्रचार भी करेंगे इससे पहले घनौर में बीजेपी ने आपको ताज लेगी यहाँ पर किसानों ने बीजेपी उमीदवार परनीद कौर को काले जुन्दी भ में बड़ा फत्वा दिया है इसके साथ ही उन्होंने मुख्यमंत्री भगवन मान को भी घेरा और विजेपी उमीदवार परनीद कौर ने कहा कि यदि केंद्र में विजेपी के सरकार बनने से तानाशाही बढ़ती है तो सियम मान को बताना चाहिए कि इस समय पंजाब में क बुरे और कई गलत शब्द बोले जा रहे हैं तो वहीं उन्होंने आगे ये भी कहा कि रभ्मित बिटू दोहरी राश्विती करना बंद करेगा कि अधिया कि अधियर रहेगा जो इन्हें माटों आपने बोर्ड लाएं बोर्ड चलाया फोन चक्कल का काम करागा और दोस्ती निवा और जबान दा पकाजी स्पीच्वियों ने ही क्याया और जाने शाहर वासियर विशाश करना चाहिए यह जाब राया लोग समाज पेज चाहिए ताक ही और जाने जी वद्याने माहिए कि कार सकते हैं जीदेवजी रवनीत बितूदा असली चेहरा अज पंजाब दे लोगाने वेख लिए जेड़ा व्यक्ति रोज सिमर्जी सिंग बैस से अलजाम लोंदा है मिन्ता कड़ रहा है कि अगर तूसी इन साधी पार्टी बीजेपी ज्वाइन कर लो तक वानू असीद बाल देंगे ओही व्यक्ति जड़ा सानू नेंदर है मेनू के बाजबा साथनू ओ सुनील कमार जाखड नूवी नेंदर है कॉंगर्स पार्टी के वरिस नेता पवन खेरा ने प्रेस कॉंफेंस की दोरानों ने कहा कि बिजेपी पिछले कई सालों से देश को बरबाद करने में लगी हुई है विजेपी इलेक्टोरल बॉंड लेकर आई और हम इसका विरोध भी कर रहे क्योंकि बॉंड के जरिये पार्टीयों को आने वाला पैसा पारदर्श्वी होना चाहिए साथ उन्हों ने ये भी कहा कि क्या भारतिय रास्टी कॉंगर्स पंजाब में 13 के 13 सीटे जीतेगी हमारा किसी से कोई भी मुकाबला नहीं है कि एतिहासिक चुनाव है हम मुद्दों पर लड़ रहे हैं और हम चाहते हैं कि नरेंद मोदी भी अपनी रिपोर्ट कार्ट पर लड़ें जो दस साल में उन्होंने किया है वो दिखाएं वो बताएं लोगों को अपना बही खाता खोलें वो बही खाता ने खोल रहें के दर्वाजे किसानों के लिए क्यों बंद हैं क्यों नौजवान आत्मत्या कर रहें क्यों महिलाओं की इज़त खत्रे में हैं यह सब सवाल हम बार-बार पूच रहे हैं हमारा जो न्याएं पत्र है उसमें इन सब सवालों का समाधान भी दिया है हमने अपनी गैरिंटी हम हमारे नेता राहूल गांधी हमारे अध्यक्ष मलिकार्जुन खडगे साहब में हमारी गैरिंटीया सब के सामने रखती हैं कि महिलाओं को हर गरीब परिवार की महिलाओं को एक लाख रुपया सालाना उनके खाते में आएगा हमने कहा है भरती भरोसा पहली नौकरी पक्की तीस लाख खाली पद भरे जाएंगे तो जो हमारी पांच नियाए और पच्चीज गारेंटियां है उसका जवाब नरेंद्र मोदी के सामने के पास में नहीं है लोगसबाद छेत्र आजनाला में कॉंग्रिस नेता गुर्जीत सिंग और जाला के तरफ से कीजारी रैली के बाहर जड़प हो गई है जिसमें गोलियां चली और एक युवग घायल भी हो गया है मंद में रिष्टेदार या फिकरीबी पूने का आरोप भी लगाया जवारा कि क्याबिनेट मंत्री कुलदीब सिंग धालीवाल ने ये भी कहा कि मेरा उस गाउं से कोई भी रिष्टेदार नहीं है वहाँ पर हमारी पार्टी के कर्मी मौझूद है और इन जगडों से मेरा कोई भी लेना देना नहीं है इसके साथ ही कैबिनेट मंत्री कुलदीब सिंग धालीवाल ने ये भी कहा कि मैंने प्रिष्टासन को फोन कर दिया है और कहा कि जो भी इसमें दोशी पाया जाएगा उसके खिराब सक्त कारबाई भी की जाएगी मुलत आशने विच्चा है बिना सोचे समझे और लडाई दू साड़े ना जोड़ता मैं तहनू लाका दुवस्यों दसरा जोना इडाला दुवस्यों सारे हम दसरा जोना के मैं हो जियां कठिया कार भी निकारदा एक गुंडा गर्दी ये लड़ाईयां ये सारा कुछ एक मुस्लिम कल्यार समिती पतेगर साहिब संगठन ने उससे समर्थन दे दिया है इस मौके पर आम आदमी पार्टी के उमेदबार गुर्पीद सिंग जीपी और पतेगर साहिब के विधायक लकबीर सिंग राय विशेश तोर पर पहुंचे हैं उन्होंने सम्भोधित करते हु कि अग्यार सम्भी पार्टी के लिए अलका श्री पतेगर साहब तो सादा मुस्लम पाहिचारा बहुत बड़ी तदाद विचाज सानु जोयल केता है तेरे नाला जिते सादी जिते पक्की होगी हो ते सादे जिडे साथिय सानु साथ मिलूगा इना पतेगर साथ जिनी जाके परचार करने आम आधी पार्टी नों बहुत बड़ी जिते दुवानगे अब वहर नजदे की गाओं के लेवाली रेलवे कौटर में रहने वाली दो बच्चों की मां एक महिला को उसके ससूर और पड़ोसी करीबी पिचासी प्रतिश्यत जली हारत में सिविल अस्प सास ने उससे जलाने की कोशिश की है जबकि अस्पताल से लेकर आये सास ससूर ने भी इन आरूपों को जूटा बताते हुए कहा कि उनका बेटा दुबई गया हुआ था और सास बहु के जगड़े की बात में बहुने उन्हें बरबाद करने की धंकी देते हुए खुद को लगाले फिलाद पूरे मामले की जांच में जुटी हुई है अच्छित में बताता हिए दिया अच्छित पूर्टा में बात में शुटांगी यहांगी इसांटे कोला तो कचासी परशंटे वेचे बरबन होया है हैंदे इस यहांद आरी तो मेरे सवारा प्रणार नहीं बात कर लाएंटी फूर्णाटे नाम की महलादा कर लेया है मम्ता और करवदना मनिश के साधाम में केया है यह समय थे प्रवारहि वह रुआ है? समय यह संय सरी जावि Sun? कि अे में एक नोगे थे हैं एक यह खं़ेि较े है? हृएज उुर्वारहे है cmd भी इन जोन्वाइ ओरी तो मैं इसको दंका एक दो तपेडे स्पेमारे तर पुट्राइज जो नौड़ागरे लगारे लाम करेट ना मदम मरूं दखलानी कर जो तर लागी जो तो मैं पेटा पर मन्य बार काड़ी दंका दी मनी तो इसका गड़ा गौचन वहां तो तो कर गया है यहां संद्ध लग्यान है अगे लग्यान शेकर है अगर जाख लग्यान कर दूटी कर देया हूं अज यह रेड़ी भी ठ्रक्षा कर दें लाएन दी विपोर्ट पाज़ना अजे लेग दें गुर्दासपुर के पर्णोरी रोड पंसब विभाग ने सरकारी गेहूं के गोदाम में आग लगा दी और आग के सुचना फाइर बिगेट को भी डेडी गई है और आपको वजाते चले कि यहाँ पर आग लग गई थे जिसके बाद में सुचना पदमकल की गारियां जो हैं पूरा मामला गुर्दासपुर से है जोहां पर सरकारी गेहूं के गोदाम में अच्वानक से भी शडाक लग गई सुचना के बाद मौके पर फाइर बिगेट ने आग पर काबू पाया है एक पोस्ट पूलू बदमाज ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर पोस्ट किया जहां पर पुलिस के चताबदी भी बना हुआ है लेकिन ऐसे तत्वो पर रोक नहीं लग पा रही है और ऐसी एक तस्वीर सामने आई है फरीद कोड से जहां पर एक यूवक ने जिसने पूलू बदमाज नाम से आईडी बनाई है और उस पर भी ऐसी पोस्ट को वारल कर दी गरने की जो है वो काफी चर्चा भी हो रही है पोस्ट के बारे में जब पुलिस को अधिकारियों से बात की गई तो उन्होंने बताया कि ये वारल वीडियो उनके संग्यान में आया है जिसमें टेक्निकल सेल्स की मदद से ट्रेस्पी की आजवारा जल्दी हिरासत में लेकर कारवाई भी की जाए उन्होंने ये भी कहा कि किसी को भी दैशत का महाल बनाने की इजाज़त नहीं दी जातकती है सोचल मीडिया पर भी पुलिस कड़ी नजर बनाए हुए है वीडियो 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 भी बेख लिया है अशिताल का उधिया प्षावक विद्वाऑ कारवाई केश़ए है पतालागे कि विष्णी कोण है या किरो तो भी महां आकशाव किता जा रहा है ईसपलियो पेए प्रेम कर लिए टेयों भी या जिसन पाका का ग्रहाए ग्दी तो पस्तर में पटेरे को दोनाई है इन्हें एक रावी इस परत्यद राजिकर की बांदी कारव़ी करेंगे इसे इस सरार्पी आंसर नों कानवी चुक्रन देमा पुर्व संसरी सचेव कृष्ण देव भंडारी सहित कई लोग मौजूद रहे इस बैठा को संबोधित करते हुए राकेश च्राटोर ने भी कहा कि प्रधान मंची नरिंथ मोधी 24 माई को जरंधर लोग सभाव में बीजेपी उमेदबार शुशील रिंकु के पक्ष में एक विशाल जन सभाव को संबोधित करने के लिए आ रहे हैं फ्लास बोड़े में इतना ही नमस्कार